नमस्कार दोस्तों, आज हम फुटवियर कंपनी में एक ऐसी कंपनी को डिस्कस करने वाले हैं जो स्पोर्ट्स एंड एथलीजर में नंबर वन ब्रांड रखती है। साथ ही साथ कंपनी का 17 परसेंट मार्केट शेयर ब्रांडेड और फुटवियर मार्केट में है, यानी अगर 100 शूज़ बिकते हैं जिसमें 17 शूज़ केवल इसी कंपनी के होते हैं। कंपनी के पास टू ट्वेंटी थाउजेंड से ऊपर के रिटेलर्स हैं, यानी इतने शॉप्स कंपनी 650 सिटीज़ में 28 स्टेट्स में कंपनी काम करती है। 44 परसेंट, forty four point seven percent से रेवेन्यू डिस्ट्रीब्यूशन कंपनी का हो रहा है। और कंपनी का जो रोस है आप यहाँ पे देख सकते हैं, रिटर्न और कैपिटल एम्प्लॉयड 23.2 परसेंट है, डबल डिजिट से ऊपर 23 परसेंट के करीब से कंपनी का रेवेन्यू रिटर्न और कैपिटल एम्प्लॉयड ग्रो हो रहा है। आप बता सकते हैं वो कौन सी कंपनी है? तो चलिए हम देखते हैं। आज हम जिस कंपनी को डिस्कस करने वाले हैं उस कंपनी का नाम है campus activewears. Campus Activewears present time में जिस रेट पे, जिस रेट पे मिल रही है वह वो बहुत ही ज़्यादा, बहुत ही ज़्यादा अच्छे रेट पे मिल रही है। मेरे हिसाब से अगर इस कंपनी को इस टाइम पे कोई अपने पोर्टफोलियो में जगह देता है तो फ्यूचर में अच्छा खासा रिटर्न जनरेट करते हुए देखने को मिल सकता है। ऐसा मैं क्यों बोल रहा हूँ? क्योंकि कंपनी का जो बिजनेस है, आप अपने आसपास अगर किसी भी सिटी में रहते होंगे तो आपके आसपास कैंपस का नया शॉप्स ओपन होते हुए देखने को मिल सकता है। कंपनी लगातार अपने ईबीओज को बढ़ाते जा रही है और साथ ही साथ कंपनी अपने ब्रांड एंड मार्केटिंग पे बहुत ज़बरदस्त काम कर रही है। Company D to, to C पे काम कर रही है, यानी डायरेक्ट कंज्यूमर तक पहुंचने के लिए कंपनी अमेजॉन, मिंत्रा, फ्लिपकार्ट और ऑफलाइन ईबीओज 200 प्लस ईबीओज है, 1000 प्लस एलएफएस काउंटर्स है, जहां से कोई भी, अ, जो Campus Activewear के शूज आप वहां से खरीद सकती है। स्पोर्ट्स शूज़ से लेकर, अ, कंपनी जो घर में पहनने वाले शूज़ से लेकर जो ट्रैकिंग शूज़ है उसमें भी कंपनी अपना बिजनेस कर रही है। कंपनी के पास ढाई हज़ार प्लस एक्टिव स्टाइल्स है और 2800 प्लस न्यू डिज़ाइन लॉन्च की है कंपनी 19 से लेकर 23 में। तो आप समझ सकते हैं कि इस कंपनी का ग्रोथ कहां से कहां पहुंचने वाला है, वो जो उसके रेवेन्यू में भी देखने को मिल रहा है। साथ ही साथ कंपनी जो अगर हम इस स्पोर्ट्स और इस सब चीज़ों की बात करें तो प्रेजेंट टाइम में जो क-, पूरे मार्केट जो इंडिया का मार्केट है वो 12,000 करोड़ का है। आप समझिए 12,000 करोड़ के मार्केट कैप का प्रेजेंट टाइम में चल रहा है और ये 15 से 20 परसेंट के रेट से लगातार बढ़ रहा है। तो अगर किसी पूरी इंडस्ट्री का मार्केट का 20 परसेंट के रेट से ग्रो हो रहा है तो ये कंपनी भी यहां से 30 परसेंट, ट्वेंटी फाइव परसेंट के रेट से आराम से ग्रो होते हुए देखने को मिल सकती है। अगर ये सी ए जी आर के हिसाब से बते कम, कंपाउंड एनुअल ग्रोथ रिटर्न के हिसाब से बात करें तो अगर कंपनी आपको 25-30% का रेट से ग्रो होते हुए देखने को अगर 10 सालों में मिल सकती है तो आपके पैसे यहां से 100 टाइम्स रिटर्न जनरेट होने को मिल सकता है आने वाले 10 से 12 सालों में। साथ ही साथ कंपनी जो है वो, ब्रांडेड मतलब जो प्रीमियम सेगमेंट के शूज़ लॉन्च कर रही है, जिसकी प्राइस मिनिमम दो हज़ार रुपये, दो हज़ार से ऊपर के शूज़ लॉन्च कर रही है और उससे उस कंपनी को ज़्यादा प्रॉफिट देखने को मिल सकता है। अगर हम यहाँ पे कंपनी पे आ जाते हैं और कंपनी का मार्केट कैप देखते हैं तो कंपनी का मार्केट कैप केवल अभी दस हज़ार करोड़ का है, यानी यहाँ से जो अगर ट्वेंटी परसेंट का ग्रो इसके पूरे मार्केट पूरे इंडस्ट्री में हो रहा है, और मैं कहता हूँ ट्वेंटी परसेंट का ग्रो अगर इंडस्ट्री में हो रहा है, ये कंपनी आपको ट्वेंटी फाइव परसेंट के ग्रो से अप, अपना मार्केट शेयर बढ़ाती जा रही है, बढ़ाती गई, तो दस पंद्रह साल में आप यहाँ से हंड्रेड टाइम्स का रिटर्न जनरेट करते हुए देखने को मिल सकते हैं, जैसा आपने रिलैक्सो में देखा था। अगर आप यहाँ पे इसमें रिलैक्सो फुटवियर में मैं जाऊँ और रिलैक्सो फुटवियर में अगर आप यहाँ पे दस साल का डाटा देखिए तो 10 साल पहले अगर हम 2013-14 की बात करें, यहाँ मैं मैक्सिमम कर लेते हैं, तो 2013 से या फिर उससे पहले की बात मैं कर लूँ, यहाँ पे 2010 से 20 के बारे में अगर आप बात करें तो बारह रुपये का प्राइस 2012 में आपको दिखा रहा है। बारह रुपये का प्राइस आपको 1200 का प्राइस हो गया। आप समझिए बारह रुपये का प्राइस आपको बारह सौ का प्राइस हो गया। अगर आप डिवाइड करेंगे तो हंड्रेड टाइम्स का रिटर्न आएगा। तो दस पंद्रह साल में जैसे रिलैक्सो ने हंड्रेड टाइम टू हंड्रेड टाइम्स का रिटर्न जनरेट करके दिया है, यहाँ पे मैं आपको एक तरीके से और दिखा रहा हूँ। मैं यहाँ पे सर्च करता हूँ रिलैक्सो, रिलैक्सो share price करके, अगर मैं आपको यहाँ पे गूगल पे सर्च करता हूँ तो देखिए आपको क्या निकल के आता है। यहाँ पे अगर और यहाँ पे मैं मैक्सिमम चार्ट मैक्सिमम कर दूँ तो आपको यहाँ पे रिटर्न देखने को मिलेगा, और वो रिटर्न कितने टाइम है, 62 टाइम्स है। जब से कंपनी लिस्ट हुई है वहाँ पे 62 टाइम्स दिखा रहा है, लेकिन ये गिरावट है 50% गिरे हुए प्राइस पे आप देख रहे हैं। लेकिन अगर हम यहाँ से 2011 से 2020 के बारे में बात करें, 2021 तक अगर हम बात करें, इस डाटा को देखें तो लगभग कंपनी 100 टाइम्स का रिटर्न जनरेट करते हुए देखने को मिली थी। 96 टाइम्स 100 टाइम्स का रिटर्न जनरेट कर, 100 परसेंट नहीं, 100 टाइम्स, 100 गुना एक लाख एक करोड़ रुपया बन गया था। मेरे हिसाब से जैसे रिलैक्सो फुटवियर पिछले 10-15 सालों में पैसे बना के दी है, मेरे हिसाब से जो Campus Activewear है ये भी आपको उसी हिसाब से आने वाले 10 से 15 साल में 100 टाइम्स रिटर्न जनरेट करके दे सकता है। ऐसा इसमें फंडामेंटल, इतना फंडामेंटल स्ट्रॉन्ग शेयर्स मेरे को ये लगता है। अगर हम इसके रोस और आरओई की बात करें तो 23 का रोस और 23.9 का आरओई है। कंपनी का जो डेट टू इक्विटी है 0.61 है, तो बहुत ज़्यादा नहीं है। अगर कंपनी अपने हिसाब से डेट को कम ज़्यादा कर सकती है। कंपनी के पास 400 करोड़ का रिजर्व है और उसके रिस्पेक्ट में 335 करोड़ का जो डेट है, तो डेट कंपनी जैसे ही इसके बिजनेस और ज़्यादा ग्रो होगा, कंपनी आराम से अपने डेट को कंप्लीट करते हुए देखने को मिल सकती है। अगर हम इसके प्राइस रेंज की बात करें तो कैंपस का जो share price है, कैंपस लिस्ट हुआ था ऑन एवरेज अगर आप यहाँ पे देखेंगे तो 400 से 500 के प्राइस पे लिस्ट हुआ था जो, और वहाँ से उसमें गिरावट हुआ और वो गिरावट निकल के आया अट्ठाईस परसेंट का। तो कंपनी जिस प्राइस पे लिस्ट हुई थी, यहाँ पे प्राइस अगर आप देख सकते हैं वो चार सौ सैंतीस का, 420 का प्राइस है। 420 के प्राइस पे लिस्ट होने के बाद 420 के प्राइस पे लिस्ट होने के बाद कंपनी नीचे आई और 28 परसेंट का गिरावट दिखाई। उस 28 परसेंट की गिरावट पे कंपनी किस प्राइस रेंज पर आ गई थी, तो वो प्राइस रेंज निकल के आता तीन सौ अट्ठारह उन्नीस बीस का, यानी 320 का मान लीजिए। तो 320 के प्राइस तक कंपनी आई। उसके बाद क्या हुआ, अच्छा खासा ग्रो देखने को मिला और वो ग्रो अगर आप यहाँ पे देखेंगे तो कंपनी अपने इन्वेस्टर्स को 100 परसेंट का रिटर्न जनरेट करके दी है 122 डेज में। 122 डेज में कंपनी 100 परसेंट का रिटर्न जनरेट करके दी। उसके बाद जब निफ्टी का पीक खत्म हो गया तो लगातार निफ्टी में भी गिरावट आया, इस कंपनी में भी गिरावट आया और जितने भी फुटवियर कंपनी है, चाहे रिलैक्सो हो चाहे बाटा हो, अगर आप यहाँ पे देखेंगे तो रिलैक्सो भी 50 परसेंट के करीब में गिरा हुआ है। आप यहाँ पे रिलैक्सो देखेंगे तो रिलैक्सो भी गिरा हुआ है। अगर आप यहाँ पे बाटा सर्च करेंगे, बाटा इंडिया सर्च करेंगे तो बाटा इंडिया का भी अगर आप यहाँ पे शेयर होल्डिंग देखेंगे तो टॉप बनाने के बाद वो भी फिफ्टी परसेंट डाउन हुआ है। तो हर कंपनी जितनी भी इस टाइप की थी वो 50 परसेंट सिक्सटी परसेंट डाउन हुई थी। तो Campus Activewear में भी वही गिरावट हमको देखने को मिल रही है, 50 से 60 परसेंट कंपनी डाउन होते हुए देखने को मिल रही है। अपने टॉप से कंपनी लगभग 50 परसेंट डाउन हुई थी, अभी प्रेजेंट टाइम में कंपनी 50 परसेंट डाउन है। तो सारी कंपनियों में अब ग्रो होते हुए देखने को मिल रहा है। अगर आप यहाँ पे रिलैक्सो का चार्ट देखेंगे या बाटा का ही चार्ट देखेंगे तो आप यहाँ पे समझेंगे कि जो बाटा में गिरावट थी 1400 का, आप यहाँ से देख सकते हैं कंपनी 1700 के प्राइस पर देखने को मिल रही है। साथ ही साथ अगर आप यहाँ पे रिलैक्सो सर्च करें, यहाँ पे आप रिलैक्सो को सर्च करें, रिलैक्सो फुटवियर्स, तो ये भी कंपनी बॉटम बनाने के बाद ऊपर जाते हुए देखने को मिल रही है। कंपनी ने बॉटम बनाया था लगभग 700 के प्राइस पे और अभी कंपनी का प्राइस 900 का हो गया है। तो कंपनी यहाँ से 30 परसेंट फोर्टी परसेंट ग्रो होते हुए देखने को मिल रही है। तो जितनी भी फुटवियर कंपनियां थी उन सभी में एक साथ गिरावट आया और अब सभी में एक साथ ऊपर की तरफ जाते हुए देखने को मिल रही है। लेकिन Campus Activewear में अभी वो गिरावट खत्म तो हो गया है, बॉटम तो बन गया है, ये बॉटम वाली लाइन आप मान सकते हैं इसको। अगर यहाँ पे हम देखें तो 315 वाला जो प्राइस था ये इसको हम बॉटम मान सकते हैं। अब मेरे को नहीं लगता कि ये वाला प्राइस आपको देखने को मिलेगा। अब यहाँ से कंपनी ऊपर जाते हुए देखने को मिल रही है। तो अगर हम इस टाइम पे इस कंपनी को अपने पोर्टफोलियो में जगह दें तो मेरे हिसाब से अगर कंपनी आने वाले एक से दो साल में अपने टॉप को फिर से जनरेट करती है, जो मेरे को लगता है कि आने वाले एक साल में जनरेट कर देना चाहिए, तो यहाँ से आपको 100 परसेंट का प्रॉफिट देखने को मिलेगा। और 100 परसेंट प्रॉफिट अगर आप किसी भी कंपनी में एक साल में अगर आप किसी कंपनी में 100 परसेंट का प्रॉफिट जनरेट कर पाती हैं, एक साल में अगर आप 100 परसेंट का प्रॉफिट जनरेट कर पाती हैं, तो ये ये खराब इन्वेस्टमेंट नहीं है, ये बहुत बेहतरीन इन्वेस्टमेंट है कि किसी कंपनी में आप 100 परसेंट का प्रॉफिट जनरेट कर पा रहे हैं एक साल में। मैं कहता हूं इसको एक साल का टाइम ना लगे, दो साल का भी टाइम लग जाए तो भी क्या प्रॉब्लम है भाई मेरे। अगर टू ईयर्स में आपको 100 परसेंट का प्रॉफिट Campus Activewear जनरेट करके दे सकता है तो, तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं है। क्यों प्रॉब्लम नहीं? क्योंकि हम 50 परसेंट सी एस जी आर से अपने पैसे को ग्रो करा रहे हैं और 50 परसेंट सी एस जी आर, मैं आपको तो वॉरेन बफेट, वॉरेन बफेट बने हैं 21 परसेंट के सी एस जी आर से, तो वो भी 50 परसेंट का सी एस जी आर नहीं जनरेट कर पाया। अगर आपको 50 परसेंट का सी एस जी आर दो साल में मिलता है तो भी खराब नहीं है मेरे हिसाब से। अगर कोई, कोई इस मेरे ड्यू डिलीजेंस पे अगर कोई इस हिसाब पे बाई करता है तो उसे 100% के गेन से पहले इस स्टॉक्स को सेल नहीं करना चाहिए, क्योंकि ये 100% का पोटेंशियल गेन देता है। आप देखिए ना, इसी रेंज पे जो रेंज अभी चल रहा है, इसी रेंज पे जब स्टॉक्स आया था, इसी रेंज पे जब स्टॉक्स आया था, वहां से कंपनी 100% का रिटर्न ग्रो की थी। तो यहां से फिर से ये गिरावट के बाद इस रेंज पे आया, इस रेंज के बाद ऊपर गया, ऊपर सस्टेन नहीं कर पाया, फिर नीचे आया। तो मेरे को लगता है फिर से यहां से आपको ग्रो देखने को मिलेगा और यहां से आप 100% का गेन देखने को मिल सकता है। मैं ऐसा क्यों बोल रहा हूं, क्योंकि जब आप इसका फंडामेंटल देखेंगे तो फंडामेंटल की में बहुत सारी चीजें आपको देखने को मिलेगी। वो क्या देखने को मिल रही है कि कंपनी 2014 में केवल 400 करोड़ का बिजनेस करती थी, वहां से चार सौ चौंसठ, छह सौ, सात सौ, ग्यारह सौ और कंपनी अभी 1400 करोड़ का बिजनेस कर रही है। और अगर हम यहाँ पे ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन की बात करें तो तेरह परसेंट, बारह परसेंट, ग्यारह परसेंट का ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन बढ़ के 17% हो चुका है, यानी लगातार ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन बढ़ रहा है। अगर हम यहाँ पे बात करें तो कंपनी मैक्सिमम सेल्स कर रही है। सेल्स क्या मैक्सिमम है? मैक्सिमम सेल्स है, सेल्स मैक्सिमम है। यहाँ पे चौदह सौ चौरासी करोड़ का सेल्स अब तक कभी भी नहीं हुआ है। क्या नेट प्रॉफिट मैक्सिमम है? तो अगर हम यहाँ पे नेट प्रॉफिट की बात करें तो 117 करोड़ का नेट प्रॉफिट है जो कि मैक्सिमम है। तो अगर कोई कंपनी मैक्सिमम सेल्स जनरेट कर रही है, मैक्सिमम नेट प्रॉफिट जनरेट कर रही है और share price उसका क्या हो रहा है, share price 50% डाउन मिल रहा है, तो ये एक अच्छी अपॉर्चुनिटी ही कहलाएगी ना कि सेल्स एकदम अपना मैक्सिमम है, नेट प्रॉफिट मैक्सिमम है, लेकिन share price 50% डाउन है। तो 50% डाउन है तो ये आपको एक अपॉर्चुनिटी मिला कि अगर आप इस टाइम पे इसको बाई करते हैं तो आप यहां से 100% गेन फाइंड कर पाएंगे। अब देखिए अपॉर्चुनिटी बहुत सारे तरीके से देखी जा सकती है। अगर हम इन्वेस्टर्स में जाएं तो क्या प्रमोटर्स इस कंपनी को बेच रहे हैं? नहीं, प्रमोटर 74.10% की होल्डिंग थी जो 74% के करीब में है, तो प्रमोटर तो शेयर होल्डिंग शेयर को बेच नहीं रहे। क्या एफ I D I जिसको बाई कर रहे हैं, एफ I की बात करें तो 6.55 की होल्डिंग थी सितंबर 2022 में, जो बढ़ के सिक्स, जो घट के 6.37 हुआ, लेकिन ये बढ़ के 6.72, यानी जो एफ I की होल्डिंग है अब तक की मैक्सिमम है। ये भी समझिएगा, एफ I holding भले जो भी है वो अब तक की मैक्सिमम। डी I holding की बात करें तो अब तक का मैक्सिमम है। प्रमोटर, एफ I, D I सभी के सभी लगातार इस, इस रेट पे माल को खरीद रहे हैं, तो हम जैसे पब्लिक क्यों ना बाई करें। जब समझिएगा, जब बड़े-बड़े इन्वेस्टर्स जो एफ आईज, डी आईज और प्रमोटर्स है लगातार अगर Campus Activewear के प्रोडक्ट को बाई कर रहे हैं, शेयर्स को बाई कर रहे हैं, क्योंकि उनको पता है कि इस रेट के बाद कंपनी और नीचे जाने वाली नहीं है, क्योंकि कंपनी अच्छा खासा सेल्स जनरेट कर रही है, नेट प्रॉफिट अच्छा है, कंपनी, कंपनी का रेवेन्यू अच्छा है, कंपनी ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन अच्छा बना ली है, तो कंपनी का प्राइस नीचे क्यों जाएगा भाई मेरे। और दूसरा कंडीशन है कि कंपनी अपने सेक्टर में नंबर वन भी है, ऐसा नहीं कि कोई भी फालतू की कंपनी है, कंपनी अपने सेक्टर में नंबर वन। आप यहां पे देख सकते हैं स्पोर्ट्स एंड एथलीजर में कंपनी पहला नंबर बिलोंग करती है, ब्रांडेड फर्स्ट उनका ब्रांड पहले। दूसरा कंडीशन, कंपनी लगातार अच्छे प्रोडक्ट ला रही है, अच्छा खासा प्रीमियम सेगमेंट के प्रोडक्ट ला रही है, और अगर प्रीमियम सेक्टर के प्रोडक्ट की बिक्री बढ़ जाएगी तो कंपनी उससे ज़्यादा रेवेन्यू जनरेट कर पाएगी और उसमें जो प्रॉफिट मार्जिन होता है वो ज़्यादा होता है। जैसे आप रिलैक्सो का भी देखे होंगे तो रिलैक्सो भी लगातार प्रीमियम प्रोडक्ट लाने की कोशिश कर रही है ताकि हम अच्छा खासा रेवेन्यू जनरेट कर पाए। वही चीज़ आपको यहाँ भी देखने को मिल रहा है। तो ये जो Campus Activewear है ये भी अच्छे खासे प्रोडक्ट ला रही है, थोड़ा महंगे प्रोडक्ट ला रही है और लगातार अपने ईबीओज बढ़ा रही है। ये भी मैं आपको बताऊं कि अभी 200 प्लस ईबीओज है, कंपनी 200 प्लस ईबीओज और ज़्यादा लॉन्च करना चाहती है 2028 तक। 2028 तक कंपनी जितना ईबीओज है उसका डबल कर सकती है। तो अगर कंपनी 2028 तक इतना तेजी से ग्रो करते हुए देखने को मिलेगी, कंपनी 28 स्टेट्स में काम करती है, 650 सिटीज़ में कंपनी काम करती है, 20,000 प्लस रिटेल इसके टच पॉइंट है, 425 डिस्ट्रीब्यूटर है। तो एक हिसाब से मेरे, मेरे हिसाब से कहीं से भी इस कंपनी में कोई भी प्रॉब्लम देखने को नहीं मिलता है और ये कंपनी अपने इन्वेस्टर्स को अच्छा खासा रिटर्न जनरेट करके दे सकती है और देती रहेगी, मेरे हिसाब से अच्छा खासा रिजल्ट देती रहेगी। तो अगर आप इसे अपने पोर्टफोलियो में जगह देना चाहते हैं तो अपने ड्यू डिलीजेंस से इसे अपने पोर्टफोलियो में जगह दे सकते हैं। जब भी किसी कंपनी में आप इन्वेस्टमेंट करते हैं तो पैसा आपका है, लॉस आपका होगा, प्रॉफिट आपका होगा। मेरे यहाँ से केवल लर्निंग लेना है, सीखना है, समझना है, सीख समझ के इन्वेस्ट करना है। अगर आप मेरे हिसाब से अगर आप इस आ, मैं इस कंपनी को इस रेंज पे तो बाई करूंगा ही करूंगा और मैं इसे 100% के नीचे तो सेल करने वाला नहीं हूं, क्योंकि मुझे लगता है कि 100% का रिटर्न आराम से जनरेट करके दे सकती है। ऐसे ही फंडामेंटल स्ट्रॉन्ग वीडियो के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करिए और अपने फ्रेंड्स को शेयर करना नहीं भूलिए। बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी का। Thank you, thank you so much.